How to retain your studies. तो यार ये ना एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आप समझ के देखो, सपोज करते हैं हम क्लास इलेवेंथ में आए अभी। अब इलेवेंथ में जैसे ही हम आते हैं तो हमारे साथ क्या एक बात घटती है, मतलब एक ये सब बच्चों के साथ होता है, स्टार्टिंग के 10 12 15 दिन जोश बड़ा हाई रहता है क्योंकि नया सेशन है, नया साल है। तो वो जो स्टार्टिंग के 10-15 दिन है ना, वो तो हमें काफी अच्छा भी फील होता है और लर्न कर रहे होते हैं, टीचर जो दे रहा होता है डेली बेसिस पे उसको कर रहे होते हैं। लेकिन कुछ दिन बाद ना कंसिस्टेंसी ब्रेक हो जाती है, फिर उसके बाद हमें चीजें याद नहीं होती, बैकलॉग्स इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाते हैं, फिर बड़ी प्रॉब्लम होती है। और फिर हम यही ढूंढते रहते हैं, वन शॉट्स ढूंढते हैं, टीचर से ये पूछते हैं सर हमें चीजें याद क्यों नहीं हो रही है। वहीं पर क्लास में दो ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनको पूरा साल सब कुछ याद रहता है, बढ़िया मार्क्स आते हैं क्लास में, सब चीज उनका सही रहता है। तो अब बात और सवाल ये उठता है कि इसमें गलती किसकी है? क्या ये हमारी गलती है? क्या ये टीचर की गलती है? किसकी गलती है? तो आज हम इस बात को जान रहे होंगे। पहले प्रॉब्लम, लेकिन प्रॉब्लम हर कोई बता देता है, उसके बाद उसका सोल्यूशन देख रहे होंगे। तो yes guys, my name is Vinod Kumar Behl and I am your physics educator, ठीक है ना। तो यहां पर आज मैं आप लोगों को एक ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम बताने वाला हूं एंड I hope कि इससे कुछ बच्चे बहुत कुछ सीखेंगे and you guys are going to apply this. हमेशा एक बात बोली जाती है कि यार कोई भी चीज को अगर आप 21 दिन तक लगातार करने की कोशिश करें ना, तो 21 दिन बाद वो आपकी हैबिट के फॉर्म में डेवलप हो जाती है और फिर उसके बाद वो चीज आपको करना बहुत सही लगता है, बहुत अच्छा लगता है। शुरुआत में तकलीफ थोड़ी सी होगी, लेकिन धीरे धीरे उस तकलीफ के बाद जो एक मजा आएगा ना आपको, जो आपको लगेगा, जो एक हैप्पीनेस होगा, वो आपको कोई और चीज नहीं दे सकता। तो बच्चों सबसे पहले पहले यार एक जो है ना साइंटिस्ट बोलो चाहे साइकोलॉजिस्ट बोलो, ठीक है ना, एबिंगहाउस, उन्होंने एक चीज देखा कि यार जब टीचर क्लास में बच्चे को पढ़ाता है, मतलब यहां पर दो चीजें आती है, एक लर्निंग कर्व और एक फॉरगेटिंग कर्व। उन्होंने एक चीज देखा कि टीचर बच्चे को पढ़ाता है। आप देखो, जब मैं खुद भी Physics पढ़ाता हूं, जब मैं बच्चों को पढ़ाता हूं तो हर एक बच्चा क्लास में बोलता है यस सर बहुत अच्छे समझ में आ गया। और आप लोगों का भी ऐसा है, इतने बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस है, हर जगह क्लासेस चलती है, तो वो कहीं ना कहीं आपको समझा तो देते हैं, ऑन the spot आपको समझ भी आ जाता है। लेकिन दो दिन बाद, तीन दिन बाद, चार दिन बाद जब आपसे हम वो चीज पूछते हैं तो आप नहीं बता पाते, आप कहते हैं सर भूल गया। उसका कारण क्या है? आप इस कर्व के थ्रू समझने की कोशिश करो। जब टीचर हमें पढ़ाता है, सपोज करते हैं भाई इमीडिएटली, तो हमारे दिमाग में हंड्रेड परसेंट आता है, चीजें हंड्रेड परसेंट हमें पता होती है कि भाई किस तरीके से काम कर रही है। लेकिन जब हम यहां पर देखते हैं ना बीस मिनट के अंडर अंडर, यानी सपोज करो टीचर ने टॉपिक खत्म कर दिया, मैंने यहां पर एक दो घंटे की क्लास ले ली, आपकी दो घंटे की क्लास मैंने खत्म कर दी। अब दो घंटे के बाद से जो ये पहला बीस मिनट का टाइम गैप होता है ना, ये बड़ा क्रूशियल होता है, ये बहुत ज्यादा क्रूशियल होता है। इस बीस मिनट के टाइम गैप में अगर आपको यहां पर दिखाई दे रहा है तो हम बयालीस परसेंट की मेमोरी को 42% की लर्निंग हम भूल जाते हैं, हमारे पास सिर्फ और सिर्फ 58% रिटेन रह जाता है। आप मेरी बात को समझने की कोशिश करना, कहीं पर भी जब क्लासेस होती है तो एक क्लास के बाद थोड़ा सा गैप दिया जाता है, फिर दूसरी क्लास होती है। तो मैं आप सभी लोगों से यार एक चीज की ये रिक्वेस्ट करूंगा इस पे कि जैसे ही टीचर आपको टॉपिक पढ़ाए तो आप उसके बाद जो है ना उसको इमीडिएटली थोड़ा सा देख लें। मैं ये नहीं कह रहा कि दो घंटे टीचर ने पढ़ाया तो आपको दो घंटे ही देखना, नहीं, आप एक बार सारे पन्ने पलट के देख ले कि भैया टीचर ने क्या क्या पढ़ाया, ताकि थोड़ा सा उस टाइम पे आप और स्टोर कर सको। ये 58% का 70 70 75% आपके दिमाग में आ जाए, राइट है जी। चलिए, ये पहले मैं आपको बता रहा हूं कि आप भूलते किस तरीके से हैं। अभी इसका सोल्यूशन तो मैं बताऊंगा आपको, पहले मैं बता रहा हूं आप भूलते किससे। 20 मिनट के अंदर अंदर 58% रह जाएगा सिर्फ। अगर आप पहले एक घंटे में देखेंगे, देखिए बाद में आप चीजों को थोड़ा धीरे तरीके से बोलेंगे। असल में ना एक चीज बोली जाती है, वो क्या है यहां पर, अगर आप यहां पर देखेंगे तो उसको कुछ इस तरीके से बोला जाता है कि sir rate of learning is equals to late rate of forgetting. Rate of learning is equals to rate of forgetting. आपने एक चीज नोटिस करी है, जितनी भी क्लासेस होती है आप लोगों की वो एक घंटा डेढ़ घंटे की होती है, उससे ज्यादा क्लासेस आपको थोड़ा सा मुश्किलात में डाल देती है। कारण क्या है, जब टीचर आपको शुरुआत में पढ़ाता है क्लास में तो 15, 20, 25, 30, 40 मिनट तक हमारा दिमाग बहुत सही काम करता है, बहुत तरीके से हम चीजों को लर्न करने की कोशिश करते हैं। धीरे धीरे वो रेट ऑफ लर्निंग जो है ना वो स्लो होता जाता है और एक घंटे बाद हम टीचर को बोलते हैं सर बस करो आज के लिए बहुत है, हम थक गए। सिमिलरली फॉरगेटिंग का भी सेम है, स्टार्टिंग के 20 मिनट जितने क्रूशियल थे, स्टार्टिंग के 20 मिनट में आप जो है 42% भूल गए, उसके बाद अगर आप देख पा रहे हैं तो लगभग हम सिर्फ 14% भूल रहे हैं, लेकिन भूल तो गए, राइट। अगर आप उसको देखोगे, सपोज करो अब आप टीचर ने आज आपको पढ़ाया दिन में 2 बजे, तो रात के 11 बजे तक वही सेम चीज आपके दिमाग में सिर्फ 36% रह जाती है। और अगर आप पूरा एक दिन दे जाओगे, यानी आज 2 बजे पढ़ाया, कल के 2 बजे तक उसका सिर्फ 1/3 आपके माइंड में रहता है। उसके बाद फिर 2 दिन तक 28%, 6 डेज 25%, 31 डेज 21%। ये 21% का क्या मतलब है? इसका यह मतलब है कि अगर एक महीने बाद सेम चीज आपको वो टीचर पढ़ाए तो आपको ऐसा लगता है कि अरे सर ये तो याद आ रहा है, आपने ऐसा कुछ पढ़ाया हुआ है। वो चीजें आपको प्रॉपर याद नहीं रहती, उसका सिर्फ 21% हिस्सा है। अगर पूरा एक पेज टीचर पढ़ा रहा है तो हो सकता है आपको उसमें सिर्फ 2 लाइनें याद आ जाए, आप लगे अच्छा सर ऐसा कुछ पढ़ा हुआ है हमने। लेकिन यहां पे ऐसा नहीं होता ना, सिलेबस बहुत ज्यादा होता है, टीचर उसको एक महीने बाद नहीं रिवाइज कराता, टीचर तो उसको 3-4 महीने बाद रिवाइज कराता है। सोच के देखो, अगर एक महीने बाद वो 21% पेंडिंग है तो 3-4 महीने बाद क्या होगा। इसीलिए जब हम 3-4 महीने बाद पढ़ाते हैं ना, उसको रिवाइज कराते हैं, तो अक्सर बच्चा ये बोलता है सर ये तो पढ़ा ही नहीं हमने, बिल्कुल याद नहीं आ रहा है। जैसे अभी आपको ट्वेल्थ में हो तो इलेवेंथ की चीजें तो आपको वैसे भी याद नहीं है। I hope this is very clear to you all.
अब मैं आपको लेके चलता हूं कि ये प्रॉब्लम तो हो गई भाई, भैया फॉरगेट, आप ऐसे करते हो, ये है, इसका सोल्यूशन क्या है वो देखो। तो यार इसको बोलते हैं स्पेसिंग इफेक्ट या फिर रिव्यूइंग इफेक्ट। ये स्पेसिंग इफेक्ट का क्या मतलब है, कॉन्सेप्ट को देखने की कोशिश करिएगा आप लोग। यहां पर हमें यह बताया जाता है कि सर आपके पास 100% है जो टीचर ने आपको दिया था, इमीडिएटली आप 100% आप चीजों आपके दिमाग में, अगर तो आपने उसका रिव्यू नहीं किया तो बड़ी सिंपल सी बात है भैया, पहले 50% रिटेंशन होगा और करते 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 वो आपका जीरो ही हो जाएगा। मतलब जीरो का मतलब वही यार, अब 10% है तो आप क्या कर लोगे, पेपर में तो कुछ कर ही नहीं पाओगे। तो यहां पर वो कहता है सर ऐसा करो, पहले दिन पे, मतलब जब टीचर ने आपको पढ़ाया, जब टीचर ने आपको पढ़ाया तो आप देखिए कुछ भूलेंगे तो सही, लेकिन एक बार रिव्यू जो है ना वो ऑन द स्पॉट कर लीजिए। और मैं आपको एक चीज बता दूं, टीचर जब आपको 2 घंटे पढ़ाता है, मैं आपको ये नहीं कह रहा कि उसको लर्न करना है ऑन द स्पॉट, मैं कह रहा हूं रिव्यू करना है, देखना है टीचर ने क्या पढ़ाया। अगर टीचर ने फॉर एन एग्जाम्पल कूलॉम्ब्स लॉ पढ़ाया तो आप पेपर पे अभी मत लिखो, अभी आप देखो ओके अच्छा F is equals to K Q one Q two by R square, कुछ इस तरीके से आप करो तो आपको समझ में आएगा। पहला रिव्यू आपको एक दिन बाद, मतलब on the same day, on same day करना है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो जो दूसरा रिव्यू करना है वो आपको 3 दिन बाद करना है। क्या करना है? 3 दिन बाद करना है। आज टीचर ने पढ़ाया, आज आपने इमीडिएटली देख लिया, अब आपको उसको लर्न तो करना पड़ेगा ना, उसको रिवाइज तो करना पड़ेगा ना। तो भैया एक बार उसको आप 3 दिन बाद देख लो, पेपर पे लिख डालो। जैसे आज टीचर ने पूरा पढ़ा दिया, आपने पूरा देख लिया, अब 3 दिन बाद आपने उसको पूरा तरीके से एक बार हल्का फुल्का रिवाइज कर लिया, राइट। थर्ड रिव्यू जब आप देखोगे तो 6 दिन बाद आप देख पा रहे हो ये वाला कर्व पहले यहां पर 50% रिटेंशन में था, अब रिटेंशन ज्यादा है, अब रिटेंशन और ज्यादा है। ऐसा नहीं कि इतनी जल्दी। फोर्थ रिव्यू अगर आप देख पा रहे हो यहां पर, तो आपको सिर्फ और सिर्फ, मतलब आपको एक महीने बाद एक बार उसको उठा के फिर देख लेना है, अच्छा ये चीज ऐसे होती है। और पांचवा रिव्यू आपको 3 महीने बाद देना है। चीजें जो है वो 99% आपके दिमाग में स्टोर होगी। आप खुद सोच के देखो, एक बार करके देखना। टीचर ने आपको कुछ पढ़ाया, उसको आप आज रिवाइज करो, 2 दिन बाद फिर रिवाइज करो, 6 दिन बाद फिर रिवाइज करो, उसके बाद 1 महीना बाद फिर रिवाइज करो, 3 महीने बाद आप देखोगे तो वो चीजें आपको लर्न है। आपको जब टीचर पढ़-, हमेशा ऐसा ही तो होता है। देखो जब भी टीचर आपको ये बोलता है, मैंने हमेशा ये एक्सपीरियंस किया है, आज के दिन भी अगर मैं ये बोल दूं कि I will be starting with chapter number 1, तो हर एक बच्चा पढ़ने के लिए रेडी होता है। कारण उसका ये है कि भैया फर्स्ट चैप्टर को हमने पहले किया था, जब शुरुआत शुरुआत में आए थे हम, मैंने कहा था ना उस समय पे जोश बहुत ज्यादा था, हम आए, हमने पढ़ा, 2 दिन बाद पढ़ा था, 5 दिन बाद भी पढ़ा था, 10 दिन बाद भी पढ़ा था, फिर क्लास टेस्ट के लिए भी पढ़ा था, तो वो चैप्टर हमें याद हो चुका है और उस चैप्टर को पढ़ने के लिए जो है ना हमें दिक्कत भी नहीं होती है। हमेशा एक चीज बोली जाती है कि अगर आपको माइंड की स्टेबिलिटी को चेक करना है तो आप उस बुक्स को देखिए, जब आपके पास नया चैप्टर होगा तो आपको तकलीफ होगी, आप 5 मिनट में सो जाएंगे, लेकिन जब चैप्टर 1 आपको बार-बार पढ़ाया जाता है आपको बोरिंग नहीं फील होता। क्यों? क्योंकि वो चीज आपको याद है, आपने बार-बार उसको रिवाइज किया है। तभी तो बोलते हैं वहां पर यह बोला गया प्रैक्टिस मेक्स, यहां पर मैं नहीं बोलूंगा, practice makes each and every person.
आपको आगे पता है, बोलने की क्या जरूरत है। परफेक्ट, बात समझ में आ रही यार? बड़ी सिंपल सी बात है यार, अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको चीजें धीरे-धीरे याद आएगी, आप चीजों को धीरे-धीरे देखोगे, आप रिव्यू कर रहे हो, आपको चीजें समझ में आने लगेगी। तो मैं यार आपसे एक ही बात बोलूंगा कि कंप्लेंट करना मत करो, बंद करो इस चीज को, एक्सक्यूजेस नहीं रखने हैं हमें, हमें बस पढ़ना है और उसको बार-बार प्रैक्टिस करना है, रिवाइज करना है। देखो कैसे चीजें नहीं लर्न होती। उसके बाद आप किसी टीचर को यह नहीं बोलोगे सर मुझे समझ में नहीं आता, सर मुझसे चीजें याद नहीं हो रही। अक्सर बच्चा प्रॉब्लम लेके आता है हफ्ते बाद, दस दिन बाद, बीस दिन बाद, सर जो आपने पढ़ा है वो समझ में नहीं आता, चीजें याद ही नहीं होती। अरे याद कैसे होगी भैया, आप रिवाइज ही नहीं कर रहे। अच्छा रिवाइज मैं यहां पर यह भी नहीं बोल रहा कि आप जो है ना मतलब, अ, क्वेश्चंस को करें, कॉन्सेप्ट को रिवाइज करिए एक बार, पहले कॉन्सेप्ट को पक्का करिए। क्वेश्चंस के बारे में मैं अगली वीडियो में बताऊंगा कि भैया बहुत सारे बच्चों का प्रॉब्लम रहता है, न्यूमेरिकल्स नहीं हो पा रही है, उस पर कैसे फोकस करें, उसको किस तरीके से करें। आज के लिए इतना ही। फिर से कहूंगा यार, आप कितनी तेजी से भूले जा रहे हैं और आपको उन भूलने से रोकने के लिए, रिटेन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। I hope ये वीडियो जो है आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर तो ये आपको अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे, अपने बाकी दोस्तों की भी हेल्प करेंगे, क्योंकि जितना ज्यादा आप हेल्प करेंगे, उस दोस्त के मन से अगर एक बार निकलता है यार इस भाई ने मेरी हेल्प कर दी, इन्होंने मेरी हेल्प कर दी, तो वो आपको एक हिसाब से एज अ ब्लेसिंग्स मिलता है। पॉजिटिविटी जब आपको मिलती है ना तो उससे चीजें और अच्छी हो जाती है। तो आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करेंगे, चैनल को आप भी सब्सक्राइब करेंगे और आप अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब कराएंगे, क्योंकि अब सपोर्ट तो आप ही लोगों ने करना है। तो फिर मिलते हैं आपसे आपके अगली वीडियो में, तब तक के लिए यार all the very best, bye guys, bye all and yes.